दोस्तों आप देख रहे हैं new launch Royal Enfield Classic 350 Chrome series का Crome Red कलर। कंपनी ने classic 350 को पांच वेरिएंट 11 कलर ऑप्शन के साथ लॉन्च किया है। इसमें बहुत सारे चेंजेस किए गए हैं और इसमें कुछ नए फीचर्स भी अपडेट किए गए हैं। अब इसका प्राइस भी पहले से बढ़ गया है। इसके नए फीचर्स क्या हैं, नई ऑन रोड कीमत कितनी है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूँ इसके फ्रंट प्रोफाइल से। तो यहाँ से अगर आप इसको देखोगे फ्रंट से तो इस बाइक में जो है सबसे ज़्यादा क्रोम का यूज किया गया है और इसके फ्रंट में आपको जो है दो पायलट लैंप मिल जाती हैं बल्ब वाली, और इसके हेडलाइट के साइड में भी आपको क्रोम की फिनिश देखने को मिल जाती है। और इसके हेडलाइट के बल्ब के ऊपर आपको एक कैप देखने को मिल जाता है जो कि इस लाइट के रिफ्लेक्शन के लिए लगाया गया है, जिससे आपको नाइट के लिए अच्छी खासी रोशनी मिल जाए। इसके नीचे की साइड में नंबर प्लेट लगाने के लिए ऑप्शन दिया गया है और यहाँ से आप इसके फ्रंट वाले मडगार्ड को देख सकते हो जो कि तीन कलर ऑप्शन में दिया गया है, जो कि क्रोम में, रेड कलर में और गोल्डन कलर के कॉम्बिनेशन में दिया गया है, जो इस बाइक को एक काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लुक दे रहा है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको एक रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाता है, जैसा कि इस बाइक में dual channel ABS braking system दिया है। तो इस बाइक में आपको जो है फ्रंट का जो ब्रेक का जो डायमीटर है वो 300 mm का दिया गया है और इसके फ्रंट में आपको जो है 100 बाई 90 सेक्शन के टायर साइज दिए गए हैं और 19 इंचेस के स्पॉक व्हील दिए गए हैं। और जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं इसके फ्रंट में आपको जो है टेलीस्कोपिक फॉर्क टाइप के सस्पेंशन मिल जाते हैं। तो अब बात करें इसके सबसे बड़े बदलाव की, तो इसका जो मीटर कंसोल है वो पूरा का पूरा चेंज कर दिया है। अब इस बाइक में आपको एनालॉग टाइप का और डिजिटल टाइप का मीटर कंसोल देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी प्रीमियम लुकिंग का दिया गया है। और यहाँ से इसका जो की पॉइंट है वो भी चेंज कर दिया है। पहले इसका जो हैंडल लॉक था वो भी हटाकर यहाँ पर इस मेन की में ही एडजस्ट कर दिया है, जो कि इस बाइक के लिए एक पॉजिटिव पॉइंट है। और यहाँ पर आपको स्पीड देखने को मिल जाती है, जहाँ पर turn signal indication light, gear की इंडिकेशन लाइट और यहाँ पर बैटरी की इंडिकेशन लाइट, एबीएस की इंडिकेशन लाइट और यहाँ पर इंजन माल फंक्शन इंडिकेशन लाइट और फ्यूल की इंडिकेशन लाइट। और नीचे की साइड में आपको फ्यूल की रीडिंग देखने को मिल जाती है और यहाँ पर आपको ट्रिप मीटर मिल जाता है डिजिटल टाइप का, जिसमें आपको किलोमीटर की रीडिंग और क्लॉक देखने को मिल जाती है। और इसके ट्रिप मीटर की जो बटन है वो आपको हैंडल बार रॉड के कॉर्नर पर देखने को मिल जाती है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको Royal enfield का लोगो देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का लगाया गया है। और यहाँ पर आपको क्रोम की हैंडल बार रॉड और इसकी जो साइड मिरर हैं वो भी आपको क्रोम के मिल जाते हैं। और इसका जो क्लच का जो लीवर है वो भी आपको काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का दिया गया है, जो कि एल्यूमिनियम का है। और यहाँ से आप इसके ट्रिप को बटन को देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको low beam, high beam switch और इसी में आपको पासिंग का स्विच मिल जाता है। जैसा कि इसके जो स्विच हैं वो पूरे के पूरे चेंज कर दिए हैं। नीचे आपको इंडिकेटर और हॉर्न का स्विच देखने को मिल जाता है। अब चलते हैं इसके दूसरी साइड में, तो यहाँ से भी आप इसके स्विच को देख सकते हो।
इसका जो स्विच है वो राउंड शेप में दिया गया है। इसी में आपको जो है इंजन किल का स्विच और इसी में जो है सेल्फ का स्विच एडजस्ट किया गया है और नीचे की साइड में आपको मिल जाता है हैजार्ड लाइट का स्विच। तो अब बात करें इसके चेंजेस के बारे में तो इस बाइक में जो है colour, logo, graphics, engine, exhaust, seat सब कुछ बदल दिया है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और इसका जो कलर कॉम्बिनेशन है इस बाइक में जो है टोटली क्रोम का दिया गया है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। अगर आप क्रोम के लवर हैं तो ये बाइक आपको काफ़ी पसंद आएगी। और इसके फ्यूल टैंक के ऊपर Royal enfield का थ्री में लोगो दिया है और यहाँ पर आपको क्रोम की फिनिश देखने को मिल जाती है और यहाँ पर गोल्डन कलर की लाइनिंग और यहाँ पर टैंक पैड दिया गया है जो कि रबड़ का है। और इसके फ्यूल टैंक के ऊपर आपको रेड कलर का कॉम्बिनेशन मिल जाता है और यहाँ से आप इसके फ्यूल टैंक के कैप को देख सकते हो। और इसके फ्यूल टैंक की जो कैपेसिटी है वो 13 लीटर की दी गई है। अब बात करें इसके सीट के बारे में तो यहाँ पर इसकी जो सीट है वो आपको स्प्लिट देखने को मिल जाती है और इसकी जो कुशनिंग है वो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट और काफ़ी ज़्यादा मुलायम दी गई है पहले के मुकाबले और काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी की सीट इस बाइक में लगाई गई है। और यहाँ पर आपको classic 350 का स्टिकर दिया गया है और यहाँ पर एक हुक दिया गया है और यहाँ पर इसकी जो सस्पेंशन है वो आपको twin tube shock absorber with six step adjustable pre load type के सस्पेंशन दिए हैं और इसके रियर में 270 mm डायमीटर की डिस्क ब्रेक दी गई है एबीएस ब्रेकिंग सिस्टम के साथ में। और यहाँ पर आपको 120 बाई एट्टी सेक्शन का टायर साइज दिया गया है और यहाँ पर आपको 18 इंचेस के स्पॉक व्हील मिल जाते हैं क्रोम फिनिश के साथ। और यहाँ से आप इसके पीछे वाले मडगार्ड को देख सकते हो और इसके ऊपर की साइड में आपको एक ग्रैब हैंडल मिल जाता है मेटल का। और यहाँ पर Royal enfield की ब्रांडिंग दी गई है गोल्डन कलर और रेड कलर के कॉम्बिनेशन में। और यहाँ पर आपको ब्लैक ग्लॉसी फिनिश मिल जाती है और इसकी जो टेल लैंप है वो आपको राउंड शेप में मिल जाती है बल्ब के साथ। और यहाँ पर आपको जो है इंडिकेटर भी आपको बल्ब वाले मिल जाते हैं। नीचे आपको नंबर प्लेट लगाने के लिए ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अब चलते हैं इसके दूसरी साइड में तो यहाँ भी आपको जो है एक हुक मिल जाता है इस बाइक को पकड़ने के लिए। और यहाँ पर आपको एक classic 350 का लोगो और यहाँ पर आपको Royal enfield का थ्री में लोगो और टैंक पैड देखने को मिल जाता है। अब चलते हैं इसके पीछे की साइड में तो यहाँ पर आपको कंपनी फिटेड ब्लैक कलर का साड़ी गार्ड देखने को मिल जाता है और इसका चेन सेट कवर जो कि फाइबर में दिया गया है जो कि ओपन है। और यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाते हैं पिलियन के लिए और राइडर के लिए भी एडजस्टेबल फुटरेस्ट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं, जिसके ऊपर Royal enfield की ब्रांडिंग मिल जाती है और इसमें आपको फाइव गियर का मैनुअल सेटअप मिल जाता है। यहाँ पर आपको साइड स्टैंड और मैन स्टैंड मिल जाते हैं। इसके साइड स्टैंड के ऊपर इंजन कट ऑफ का सेंसर दिया गया है। इसकी जो बाइक की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो आपको 170 mm की मिल जाती है। अब बात करें इसके मेजर चेंजेस के बारे में तो यहाँ पर इसका जो इंजन है वो टोटली चेंज कर दिया है, जैसा कि यहाँ से आप इसके इंजन की डिजाइन को देख सकते हैं। अब दोस्तों मैं बात करूँ इसके इंजन और पावर की तो इस बाइक में आपको 349.34 सीसी का Air cooled four stroke spark ignition two valve BS6 fuel injected engine दिया है। इसकी मैक्सिमम पावर है 20.21 पीएस की 6100 आरपीएम पर। इसका मैक्सिमम टॉर्क है 27 एनएम का 4000 आरपीएम पर। इसकी इंजन ऑयल कैपेसिटी है 2.20 लीटर की। इसका कर्व वेट है 195 केजी और इसके एक्सीलेशन की बात करें तो ये बाइक 5.71 सेकंड में 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड को पकड़ लेती है। और दोस्तों इसके इंजन के दूसरी साइड से भी यहाँ से आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको royal enfield की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। और इस बाइक में किक स्टार्ट का कोई भी ऑप्शन नहीं दिया गया है, जो कि हटा दिया गया है। यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट और ब्रेक पैड देखने को मिल जाता है। और इसके इंजन के हेड के ऊपर एक स्पार्क प्लग दिया गया है और यहाँ से आप इसके फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम को देख सकते हो। और इसके इंजन के हेड के कॉर्नर के ऊपर आपको एक ऑक्सीजन सेंसर देखने को मिल जाता है। और यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट को देख सकते हो, जो कि फुली क्रोम में डिजाइन किया गया है। उसके नीचे की साइड में देखोगे तो यहाँ भी आपको एक क्रोम की प्लेट देखने को मिल जाएगी, जो कि सेफ्टी फीचर्स के हिसाब से लगाई गई है। और इसका जो एग्जॉस्ट है वो भी चेंज कर दिया गया है। पहले इस बाइक में आपको एक लंबा सा एग्जॉस्ट मिलता था, जो कि अब इसका जो एग्जॉस्ट है वो आपको थोड़ा सा छोटा कर दिया है, जो कि काफ़ी अच्छा है, जो कि बहुत लोग डिमांड भी करते थे छोटे एग्जॉस्ट की। तो दोस्तों अब मैं आपको इसके इंजन का और इसके एग्जॉस्ट के साउंड को सुना देता हूं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बाइक को स्टार्ट कर लेते हैं। तो मैं चाबी को ऑन कर देता हूं। तो यहाँ से मैं इसके सेल्फ को दबा देता हूं। तो जैसा कि दोस्तों जो है बाइक स्टार्ट हो चुकी है। तो अब दोस्तों आप यहाँ से इसके इंजन के साउंड को नोट कर सकते हो। जैसा कि दोस्तों इसका जो इंजन है वो पूरा का पूरा चेंज कर दिया है और इसका जो एग्जॉस्ट है वो भी चेंज कर दिया है। और आप यहाँ से इसके इंजन के साउंड को सुन सकते हो। अब दोस्तों आप यहाँ से इसके एग्जॉस्ट के साउंड को भी नोट कर सकते हो। जैसे कि इसका जो एग्जॉस्ट है वो भी टोटली नया दिया गया है और जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। तो अब बात करें इसके प्राइस की, तो royal enfield classic 350 chrome red की एक्स शोरूम कीमत है दो लाख पंद्रह हज़ार एक सौ अठारह रुपये और इसकी ऑन रोड कीमत है दो लाख छियालीस हज़ार तीन सौ उनतालीस रुपये। ये ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है royal Enfield showroom Chinar Park Nowapara Kolkata showroom की। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप कोलकाता या आसपास से हैं तो नीचे दिए हुए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं और इस बाइक को बुक कर सकते हैं। और दोस्तों अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप अपनी सिटी का नाम कमेंट कर देना, मैं आपको आपकी सिटी का on road price Royal Enfield Classic 350 का रिप्लाई करके बता दूंगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दें। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।